हेलो वीवर्स वेलकम टो बैक माई यूटूब चैनल आज इस वीडियो में आपको पफ स्लीव बनाना बताऊंगी तहां पर मैंने लाइनिंग का फेवरिक ले लिया है और इसको हम क्या करेंगी पहले स्लीव की कटिंग करेंगी इस तरह से मैंने फेवरिक को उपन किया है यह लाइनिंग का फेवरिक है क्योंकि फफ स्लीव में लाइनिंग का कपड़ जादा लगता है तो अस्तर को हम फोर फोल्ड कर लिए है इस तरह से और मैसर कर लेंगी क्योंकि तोटल जो हमारी स्लीव की लंबाई 11 रेडी है यहां पर हम बॉर्डर भी लगाएंगे अटेच कर हो जाएगी यहां पर हम स्लीव की पहले में जो नॉर्मल स्लीव होती है उसकी मार्किंग कर लेंगी और यहां पर स्लीव की मार्किंग करने के बादेंगे और जिसने हम इसमें प्लेट डालेंगे पफ वनाएंगी उतना पर रख सकती है आप चार यह पांच इंच इस्ट्र सेर्फिंगे तरह से सथी लाइन को समगे कि यहां से चुछ्छे के लिए आधा से सब्सक्राइब करेंगे अधान जो हम पिर से में जोंगे एंगे यहां करेंगे आधा हिस्टर लेते हुए यहां स्लीव की प्रॉपर शेप देंगे और यहां पर से हमारी स्लीव है पफ स्लीव की लंबाई टूटल बार या 13 इंच की तयार होती है क्योंकि पाथ 6 इंच हमें इस्टार रहना पड़ता है प्लेट डालने के लिए और इस तरह से हमें यहां पर शेप देंगे एक इंच के उठ स्लीव का से मेंसर होता है इसमें लिए clock प्रकारचर में इसे से रहें यहां पाच इंच ऑक यह इसाब से कम्या जादा सकती है तो हम इस तरह करके ले लिए हैं दोने वाजओ अब यहां में फैबरिक ले लेने के बाद हम यह नीचे का बॉर्डर करके निकाल लिएते हैं कट करने के बाद इसको हम मैजर कर लेंगे तो टूटल हमारा पाच इंच है एक इंच है मिसमें सिलाइ मार्जिंग अट किये हैं तो हम यहां पर लाइनिंग के कपड़े के वीचे पाच इंच काट लेंगे तो हम लाइनिंग के लिए हैं और दून डूब फोल्ड किया हैं डबल फोल्ड करने के बाद इसको मेजर कर लेते हैं पाजिंच हमारा जहां पर आएगा उसी पर मार करके हम इसको कट कर लेंगे अभी तो वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब नहीं किये हैं तो प्रिश वी नीचे का बॉर्डर जो हमारी मौरी है सिक्स इंच रेडि है तो यहां पर हम डेड़े इंच इस्टा सिलाय माज़ें रखेंगे और इस्टा फेवरिक को हम सिलाय करके निकाल देंगे दोनों पाट को हम इस तरह से कट कर लिए और लाइनिंग की कप्ड़े पे हम इसको सिला नहीं लगानी है इसको चारो तरफ से बस सिंपल हमें स्टीच कर देना है कि हमारे इस वीडियो में कुछ नए टिप्स और ट्रिक जरूर मिलेगा सीखनी को लिए और यहां पर हमने स्टीच कर लें स्टीच करने के बादे इस्टेफ फेवरिक जो हमारा है उसको कट करके नि चेश्ट के कॉर्डिंग साढ़े हाट इंच रेडि होनी चाहिए तो इसको कप्ड़ा ही हम उसको प्लेट डालेंगे हम तीन दीन दोने साइड में छोड़ने के बाद हलके हातों से हां छोटे-छोटे प्लेट से बिल्कुल नॉर्मली प्लेट बनाते जाएंगी जादे थो निसान लगाए है उतनी प्लेट हमको लगा नहीं है इस्ट्रा कपड़ा हमको छोड़ देना जाती निच क्योंकि हम यहां पर दोने पल्ले को परावर से पकड़ते हुए मैजर करेंगे जितना हमारा मार्किंग है साड़े आट इंच आना चाहिए क्योंकि जिश्ट के हम यहां पर नीची के साइड में हमारा जो प्लेट है रेडी होगा यहां पर थोड़े से इस्ट्रा आप भी रख सकते हैं और यह पाफ डिजान बहुत ही खुप्सूरस लगता है और यह शिकल बहुत जादे से चलाए है इंच चाहिए है इसका जो हमारा इसका ब्लाज आपार्ट है इसको आगली वीडियो में आपको दिखाएंगे मैं यहां पर प्ले सिलिव रेडी कर लिये हैं इसके बाद हम अपना ब्लाज का पार्ट रेडी करेंगे तो हम इसको मेजर कर लेंगे तो टोटल साथ इंचा रहा है तो परफेक्ट है यहां पर हमारे जो सिक्स इंच बाजू है तो हमारे शिलाय मरजिंग है और नीचे के साइड में जो हमारा लाइनिंग वाला फैवरिक है अब देख सकते हैं कितने अच्छे से हमारा पॉफ रेड एक शिलाय लगा लेंगे जिसे हमारी जो बॉडर और लाइनिंग दोनों अटेच हो जाए अच्छे सी इसे प्लट के शिलाय कर लेंगे हम इस्टाप फैवरिक को कट कर देंगे और यहां से ब्राबर पकड़ते हुए हम लाइनिंग और फैवरिक को दोनों एक साथ सील लें की निकाल लेंगे और यहां पर हम अस्तर को पहले रखके नीचे से सिलाई कर लेंगी इस तरह से बराबर नाखुन से प्रेस कर लेंगे और उपर कि साथ में मेजर करके देख लेंगे कितना कपड़ा हमारा सलिव के अंडर जाएगा उतना मेजर करने के बाद इस तरह से बराबर कपड़े को रखते हुए नाखुन से प्रेस कर लेंगे जिसे हमारे सीलाई करने में इसी हो जाती है कोई भी फोल्डिंग वाला एरिया हो एक बार बराबर करें किस तरह से नाखुन से फ्रेस कर ले इससे क्या होती है फिनीजिंग बढ़ी अच्छी आती है और हमारे जो कप्टे की सिलाही होती है पर्फेक्ट होती है अब इसमें कोई भी जोल नहीं आती है ना सिकड़ान आती है इस तरह से अग्वाज रूट रากरिएगा परहां पर हम ब्राबर करते हुए त crowded किशिर हूँ विरे रِए है अपने साथ से कमें जादा रखसकती है से में प्रसेस है जबना आपको वन हाफ वन इंसलाई मार्जिंग इस्टार रखना पड़ता है कोई भी पॉफसली बनाएं उसमें वह नहीं चीज़ दूनों साइड में हमेरी सिलाई होती है तो इस्टार रखना है इस तरह से हम दोनों फे पॉफसली को रेडी कर लिए है लि